Hello friends, welcome back to my YouTube channel. I am Arti Gupta. आज मैं टूर करने वाली हूँ Kuwait to India. तो चलते देखते हैं कैसे रहा मेरा सफ़र। सबसे पहले मैं एयरपोर्ट पे पहुँच गई। यहाँ इतनी लंबी लाइन थी तो मेरे को वेटिंग करना पड़ा। बोर्डिंग के लिए बहुत लंबी लाइन, आप देख ही रहे हैं कितनी लंबी लाइन लगी है। यहाँ पे हैदराबाद जाने के लिए, दिल्ली जाने के लिए, देन अहमदाबाद जाने के लिए, इन तीनों कंट्री जाने के लिए इतना ज़्यादा यहाँ पे लाइन लगी है। बहुत टाइम तक हम I mean line में खड़े थे, एक से दो घंटा तक हम लोग खड़े थे। उसके बाद फाइनली हम अंदर आते हैं। देन इमिग्रेशन होता है हम लोग का। ये सिस्टम मुझे बहुत ख़राब लगता है। इमिग्रेशन मतलब एक बार हो गया तो ठीक है, यहाँ दो दो तीन तीन बार इमिग्रेशन करवाना पड़ता है। तो हम फाइनली आते हैं अंदर, तो थोड़ा सा हम विज़िट करते हैं कुवैत एयरपोर्ट, क्योंकि क्योंकि मैं फ़र्स्ट टाइम Kuwait Se India जा रही थी। फिर उसके पहले हम पेट पूजा करेंगे और हम खाने के लिए बाहर से ही लिए थे खाने का, क्योंकि एयरपोर्ट पे इतना कुछ मन का मिलता नहीं है और अच्छा भी नहीं लगता जो भी चीज़ें मिलती हैं। इसके लिए मैं बाहर से ही पैकिंग करवा ली थी खाने के लिए। मैंने यहाँ बिरयानी लिया था, तो हम पहले पेट पूजा कर लिए। उसके बाद हम पेट पूजा करने के बाद हम थोड़ा मतलब टूर करते हैं एयरपोर्ट का। यहाँ मैं आती हूँ शॉपिंग सोची थोड़ा कर लूँ, क्योंकि एक फ़ायदा ये बेनिफिट होता है, लगेज जब काउंट हो जाता है, वेट हो जाता है, तो उसमें हम लोग को फ़ायदा होता है कि हम अगर एयरपोर्ट से <clears throat> I mean shopping कर रहे हैं तो उसका वेट उसमें नहीं इंक्लूड होता है, तो ये अच्छा रहता है, ये प्लस पॉइंट रहता है। इसके लिए मोस्टली जिसके पास बजट हो या फिर ऐसा रहता है, तो मोस्टली यहाँ पे बहुत लोगों ने ऐसा ही किया, मतलब वेट हो गया लगेज दिन और सारी चीज़ें हो गई, तो यहाँ पे एयरपोर्ट अंदर आके जिसको जो भी लेना करना था तो सबने अपना, मोस्टली क्या था यहाँ परफ्यूम, चॉकलेट, देन खजूर का ज़्यादा ही डिमांड है, तो इसके लिए सब खजूर और चॉकलेट्स वगैरह ख़रीदे। हम भी थोड़ा सा शॉपिंग किए। उसके बाद हम अंदर चले। देखिए अंदर भी कितनी मतलब फ़्लाइट में बैठने के लिए इतना ज़्यादा भीड़ है कि इतना टाइम तक खड़ा होना पड़ा, एडजस्ट ही नहीं हो पा रहे थे लोग। और इंडी I mean Indigo की फ़्लाइट थी, तो इंडिगो की फ़्लाइट इतनी कुछ ख़ास अच्छी नहीं है, मैं सही में बता रही हूँ। देखिए कितना भीड़ है यहाँ पे, कितने टाइम तक हम लोग वेट किए तब जाके फाइनली हमारी सीट मिली। ये हम अपना पर्स हैंग कर दिए क्योंकि ये तो बहुत ज़रूरी है, तो हम पर्स हैंग कर दिए। उसके बाद हम यहाँ मॉर्निंग टाइम में पहुँचते हैं क्योंकि मेरा नाइट में फ़्लाइट था। यह कुवैत के टाइमिंग में बारह बजे का फ़्लाइट था, तो हम यहाँ पे पहुँच गए दिल्ली, मतलब कुवैत से हम दिल्ली जाएंगे, दिल्ली से फिर हम लखनऊ जाएंगे। तो हम साढ़े चार पाँच घंटा में हम दिल्ली पहुँचे। ये दिल्ली के एयरपोर्ट है। तो यहाँ पहुँचने के बाद हम पहले अपना लगेज कलेक्ट करेंगे।
क्योंकि <clears throat> यहाँ इतना स्लो काम था कि क्या ही बताऊँ, मतलब बिल्कुल ही ऐसा फास्ट वाला कोई काम ही नहीं था, इसके लिए इतना स्लो काम था। तो हमको आधा घंटा तो लगेज कलेक्ट करने में लग गया। हम लगेज कलेक्ट कर लिए, फिर हम बाहर निकलते हैं। हम क्योंकि इंटरनेशनल उस पे थे एयरपोर्ट पे, तो हमको टर्मिनल टू पे जाना है, नेशनल I mean domestic पे जाना है, तो वहाँ से निकल के हम डोमेस्टिक पे आते हैं। तो यहाँ पर भी हम लोग का टाइमिंग एटलीस्ट चार घंटे, चार साढ़े चार घंटे का गैपिंग था हम लोग का दिल्ली से लखनऊ की फ़्लाइट में। तो हम लोग टाइम पास करने के लिए थोड़ी बहुत शॉपिंग की, ये हम मिनी शो में आ गए। मिनी शो में भी बहुत सारी चीज़ें हमने देखी, तो हम कुछ ही चीज़ लिए क्योंकि ऑलरेडी हम शॉपिंग करके खुद ही आ रहे थे, तो टाइम मतलब स्पेंड कर रहे थे कि कितना टाइम ऐसे निकल जाए हम लोग का, तो जल्दी टाइम चला जाए। उसके बाद हम शॉपिंग वगैरह कर लिए, फिर हम पेट पूजा के लिए चलते हैं। ये रहे मेरे हस्बैंड। मेरे हस्बैंड यहाँ हमने चेक किया, फिर हम डोसा खाते हैं क्योंकि और बहुत कुछ खाने की इच्छा नहीं थी, डोसा सबसे बेस्ट लगा तो हम डोसा ट्राई करेंगे। तो हमने डोसा वगैरह खाया। उसके बाद हम निकलते हैं बोर्डिंग के लिए लखनऊ के। उसमें भी प्रॉब्लम हो गई थी क्योंकि कस्टम चेकिंग में हो गया था, तो हम लोग को बहुत वेट करना पड़ा। यहाँ पे बोर्डिंग के लिए भी इतनी लंबी लाइन लगी थी। हम लोग को हम लोग की फ़्लाइट भी लेट हो गई थी, एक से डेढ़ घंटा हम लोग की फ़्लाइट लेट हो गई थी और धूप भी बहुत ज़्यादा तेज़ था। इसके लिए मुझे इंडिगो फ़्लाइट बहुत कम पसंद है, तो न चाहते हुए भी हम लोग को ऐसा टाइम स्पेंड करना पड़ा। हम लोग एटलीस्ट बस में ही आधा घंटा गुजारे, उसके बाद हम फ़्लाइट में आए। फ़्लाइट में आने के बाद तो पंद्रह से बीस, बीस क्या पच्चीस मिनट लग गया फ़्लाइट स्टार्ट होने में, I mean fly करने में। तो वहाँ हमने <clears throat> जब मैं फाइनली मैं अब लखनऊ पहुँच गई हूँ। लखनऊ पहुँचने के बाद फिर वही सेम रीज़न था। सेम रीज़न्स क्या था, लगेज कलेक्ट करने में बहुत टाइम लगा क्योंकि बहुत स्लो प्रोसेस था और इतने टाइम बाद एक एक लगेज करके आ रहा था, तो बहुत टाइम इसी में लग गया हम लोग को लगेज कलेक्ट करने में। Then हम लगेज कलेक्ट करते हैं। अब हम चलते हैं बाहर की तरफ। बाहर इतनी तेज़ धूप थी कि हमको वहाँ पर भी वेट करना पड़ा क्योंकि एयरपोर्ट तो इतना बड़ा होता है कि सब कंफ्यूज हो जाते हैं कौन से उस पर जाना है गेट पे। तो यहाँ आते हैं तो हम अपना ड्राइवर का वेट करते हैं। ड्राइवर भी मेरा कंफ्यूज हो गया था कि गेस I mean किस गेट पे है, तो जाके अभी फाइनली आ गया। इतनी धूप में खड़े होने के बाद, इतना इंतज़ार करने के बाद ड्राइवर आ गया। फाइनली हम अपने घर पे जा रहे हैं। Then मेरा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक।